Welcome you to the very last module of this graphic design course offered you by onlineustaad.com. ये मेरा सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग और फेवरेट मॉड्यूल है और हम इस मॉड्यूल में सीखेंगे कि मोबाइल एप्लीकेशन या एक वेबसाइट किस तरह से डिज़ाइन की जाती है और उसका डिज़ाइन प्रोसेस क्या होता है। तो अभी तक आपने जितना भी कोर्स कंप्लीट किया है, जितना कुछ सीखा है, तो आपके वो सारे डिज़ाइन प्रोसेस, वो आपके इलस्ट्रेटर के स्किल्स, वो फ़ोटोशॉप के स्किल्स आपके इस मॉड्यूल में इस्तेमाल होने वाले हैं। सो अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस की है, सो दैट्स वेरी गुड, आपको बहुत ज़्यादा काम आएंगे जो आपने डिफरेंट प्रोजेक्ट्स पे काम किया और डिफरेंट चीज़ें क्रिएट करके देखी। तो हम इस मॉड्यूल को दो फेजेज़ में डिवाइड करते हैं। पहले फेज़ में देखेंगे कि यूएक्स का introduction क्या है, डिफरेंट इस फील्ड के अंदर रोल्स कौन-कौन से हैं, इसके अलावा इसका प्रोसेस क्या है, इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर क्या होता है, उस पर कैसे काम किया जाता है, यूज़र रिसर्च कैसे की जाती है, कंपेटिटिव और मार्केट रिसर्च कैसे की जा सकती है, इसके अलावा वायर फ्रेमिंग क्या है, विजुअल डिज़ाइनिंग कैसे करते हैं, और at the end of the process इसकी यूजिबिलिटी या अल्फ़ा बीटा टेस्टिंग किस तरह से परफॉर्म की जा सकती है। सेकेंड मॉड्यूल के अंदर हम एक केस स्टडी लेंगे और उस केस स्टडी को डिज़ाइन करेंगे Adobe XD के अंदर और उसको पूरे प्रोसेस में से लेके चलेंगे। हम उस केस स्टडी में एक स्मार्ट डोरबेल सोल्यूशन डिज़ाइन करेंगे, उसकी एक मोबाइल एप्लीकेशन डिज़ाइन करेंगे, तो उसका कंपेटिटिव रिसर्च, उसकी मार्केट रिसर्च करेंगे कि मार्केट में और कौन-कौन सी डोरबेल्स हैं, हम क्या सोल्यूशन लेके आ सकते हैं, हम यूज़र्स को अंडरस्टैंड करेंगे, यूज़र्स का फीडबैक लेंगे। इसके बाद हम अपने कुछ कॉन्सेप्ट्स को ड्रॉ करेंगे, यूज़र फ्लोज जनरेट करेंगे, उसका आर्किटेक्चर डिज़ाइन करेंगे और उसके बाद हम उसको कन्वर्ट करेंगे विजुअल डिज़ाइंस के अंदर। So at the end of this second phase जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपने अपनी एप्लीकेशन तो डिज़ाइन कर ली, वेबसाइट तो डिज़ाइन कर ली, तो अब उसको डेवलपर्स के साथ कैसे शेयर किया जाए, उसको क्लाइंट के साथ कैसे शेयर किया जाए, आपने जिन यूज़र्स के लिए उसको डिज़ाइन किया है उन यूज़र्स के साथ उस डिज़ाइन को कैसे शेयर करके टेस्ट किया जाए। So this is going to be the very interesting part of this module. So I am very excited to teach you that how to design an effective mobile application. और इस मॉड्यूल में भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसका डिज़ाइन प्रोसेस है। तो आपने डिज़ाइन प्रोसेस पे फोकस करना है। अगर आप डिज़ाइन प्रोसेस समझ जाते हैं, सीख जाते हैं, so you can design any of mobile application in the world. और आपका डिज़ाइन प्रोसेस मेच्योर होता जाएगा वक्त के साथ साथ, और डिज़ाइन प्रोसेस ही आपकी वैल्यू है जब आप मार्केट में फ्रीलांस प्रोजेक्ट्स लेने के लिए जाएंगे या एक फ़िज़िकल जॉब के लिए जाएंगे। So let's get into this module.